कि एपी इविडिंग और फ्यू आम प्रोफेसर अनंद कुए अधास आज मैंने बहुत ही अच्छा टॉपिक लिया है पुरे वर्ल्ड का वेरी फैमस टॉपिक और वरी इंपोर्टेंट टॉपिक अमंग दिया अंग यंगस्टर्स सब्सक्राइब के बहुत ज़्यादा पॉ किसी के साथ जब किसी कॉलेज वक्षॉप और प्लाशेस जबना है तो क्या सभी जानकारी देखे आपका वीडियो देखके उसको रिट्य कट आडिया हो जाएगा कि इसमें सेलेकिन कैसे होता दॉखिक और है रेका अच्छा क्रिकेटर कैसे बना जाता है इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आन तक पूरा देखने कोसिस करिएगा बीच में जंप करकर देखने कोसिस नहीं करिएगा पॉइंट्स दिया हुआ है खुद अपने से पढ़ने की कोशिस नहीं करिएगा पूरा वीडियो देखने के बाद इसको सब्सक्राइब करना लाइक करना नहीं बोलना सो दैट सभी लोगों को पता चले कि हमारे देश में कैसे बना जाता है सबसे पहला पॉइंट आपका एज ग्रूप अभी क्या है सबसे इंपॉर्टन क्रिकेट प्लियर चुकि यंग लोगों के लिए होता है यह ऐसा नहीं होता है लुड़ों खेल रहे हैं इसके लिए यंग फिटनेस बहुत जरूरी है इसका सही उम्र जो होता है क्रिकेट खेलने का आठ साल उम्र से शुरू करना चाहिए तो कि किसी भी छित्र में किसी भी फिल में महरत हासिल करने के लिए आपको मिनिमम पांच साल लगेंगे अगर आप पांच घंटा पर डे खेलते हो तो जी हां यह एक फैक्ट है मेरा एक इसको पर विडियो भी बन देटा चलेगा कि आप इस पांच साल में बैट पकडना है इसे सीखोगे लिए करना आठ से सिकोगे वालेंग करना आच से इख आप क्या कर ना हैं अ या आपके पास कोई एक बड़ा भाई है या जो आपके महले में कोई है सार में जो क्रिकेट में बहुत पास मश्यार रहा है क्रिकेट खेल रहा है तो वह आपको बता गया कि आपके इस चीज में अच्छे हो खुद भी आपका इंट्रेस्ट पांच साल ने पता चलाएगा तेरह साल कुमर में कि आप इन चारों चीजों में से कौन सा चीज में हो ठीक है उसके बाद पांच साल और लगेगा आपको महरत हासिल करने ने फाइव यहस क्योंकि अभी तापको यह पता चला कि आप किस चीज में इस पैसल ना क्या बैट्समन बनोगे बॉदर बनोगे विकेट टीपर और उस पांच साल और लगेगा एटीन यहस पैप उसमें से किसमें सबसे बेस्ट परफॉर करोगे और ऐसा नहीं कि खाली आपको पता ही चलता जाएगा इसके बीच में बहुत सारे मैच खेलोगे ऐसा नहीं है एक बार फिक्स हो गया तेरह साल कि मुर्ण में कि आपने अच्छा कर लेका बैट्समन बनने लाइक हो बॉलर बनने लाइक हो विकेट कीपर बनने लाइ और 18 एस ते लेके 42 एस मैसिमम अब करकेट खेल सकते हैं जब तक आफ रहोगे तब तक करकेट के साथ सबसे बड़ा इंपरेंट बात किया है फिटनेस कि आपको रेगलर यहां लिग दिया है प्रैक्टिस प्रैक्टिस और प्रैक्टिस किसी कीमत पर नहीं छोड़ना है फा किसी भी फ्रिल्ड के लिए है खाज क्रिकेट लेक्टिक होई भी हो स्पोर्ट्स हो चाहे बॉली बुड में हो पढ़ाय लिखाई में हो इंद्रीं हो मेडिकल कुछ भी हो सब यह उसका पहला प्माइट ही आपको याद रखना है राइट एज आठ साल अगर नहीं कर पाते पांच साल और लेगा और उस पांच साल जो आप लगाओ के पांच गहंटे मेंद करके वह आपके लिए क्रिकेट जो है अरली उमर से खेला जाता है बहुत कम उमर से खेला जाता है लेटिस्ट बाई आप 13 से शुरू कर सकते हूं 13 से लेके 18 के पीज किसी भी कीमत पे हर हालत में आपको 13 14 के अंदर सुरू करना है मैंने मैंट्रिक पास किये माल ये 16 साल में आपने क्रिकेट खलना सुरू कर गया फिर भी आपको दो-तीन साल लगे गए लगे खुम मेहनत करोंगे पांच घंटा करोंगे अगर आप कर सकते हैं एफॉर्ट कर सकते हो वह सबसे पहला पॉइंट हो जब आपको याद रखना ह को सही उम्र क्या हो जाएंगे दूसरा पॉइंट सबको दिया है गौर्ड ने 20 परसेंगर ये कभी नहीं भोलना हर फिल्ड में पूरे 700 क्रोड लोगों को पूरे वर्ल में उपर वादने सबको टैलेंट दे हैं 20 परसेंट और अपने स्किल्स से जो जितना मेहनत करेगा इस्किल्स का मतलब होना जो रेगुलर किया जाता है रेगुलर बिस्टिस पे उसके माध्यम से आप अच्छी बैटिंग करोगे अच्छा बॉलर बनोगे या विकेट कीपर बनोगे या फिल्लर बनोगे और रंडर बनोगे ये सब डिसाइड होगा अब बॉलर बनोगे दो जुनून है हमारे देश में उठते बैठते सोते चापते लोग क्रिकेट क्रिकेट करते रहते हैं यह बहुत अच्छी चीज है किसी कि खेलके पर ती बहुत उसा है हमारे मन में बिराड को री धुनी जी को हमारे चाइम पर अच्रुदीम कपिल देव जी रसुनिल गवासकर को तो यह बैंक सब कर दी थे उसबर अब और अभी तो बहुत ज्यादा आभी तो इंजिन मोचों कर्केट टीम भी मिताली राज का नाम आता है आप गर्श को निकारना है पांच गैंटे मिनीमम महिनत करता है दस घंडे कर सेगते और आच्छा बहुत जल्दी पिकप होगा अब आपको और बनना है क्या बनना है वह आप डिसाइट करना है वह खुद खेलते खेलते खुद पता चल लाएगा आपको किसमें सबसे ब्रस्ट हो कोई सही तरीका होता जैसे आप ट्यूशन सेंटर जाते को कोचिंग क्लास आपको कैसे खेलना है तो ट्यूशन इंप होता है लेकिन जो कोचिंग क्लास है वो लाइफ का एक्जाम पास करने को तरहे हैं लाइफ में आगे बढ़ेंगे जीवन में वहता है कोचिंग क्लास इसलिए कोच को चुना जाता है में अगर आप एफोर्ड कर सकते हो तब तो बहुत अच्छी बात पतलब कोच रखो तो नहीं अब step 4 आता है अब यहां क्या करना है एक professional team को join करना है अब वो professional team क्या होता है inter school और inter college जितना tournament होता है और intra school और inter college inter मतलब within the school colleges में जो match होता है हर match में हिस्सा देना है जहां भी हो बहुल बड़ा school है माल लिए आपका हर department में चल रहा है माल लो किसी भी class में match चल रहा है science वाले के साथ, arts वाले के साथ, commerce वाले के साथ सब match में इस सालो और inter का मतलब होता है दूसरे school के साथ, दूसरे college साथ, दूसरे institute साथ, दूसरे universities के साथ अब इसमें क्या होता है अगर आपने professional team जोईन कर लिया तो आपको step 5 में जाने से कोई नो सकता है एक any academy को जोईन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है तो कि किसी academy को जोईन करोगे, मालो coach नहीं है, कोई बात नहीं effort नहीं कर सकते हो, लेकर academy जोईन कर सकते हो आपको ध्यान रखना है, अगर मालो आपके पापा finance कर सकते है तो वो academy ddca से affiliated होना चीए, ddca से register होना चीए अब वो academy आपके local level पे, आपके district level पे या state level पे कही भी हो सकता है पता करना है, आज का तो सब कुछ internet हो गया है, गोगल मराज, गोगल बस सर्च मारी आपको सब डिटा मिल जाएगा सब कुछ पता चल लेगा, आपको कि कौन-कौन सा academy आपके local level पे है, block level पे है, especially district level पे होता है अब कोसिस करना है, आपको कि हर हलत में कोई भी professional team या academy जोइन करना है, district level का match किसी कीमत पे आपको miss नहीं करना है district level का match, जो आप खेला खेलते हैं यह खेला जाता है, उस वो हमेशा माना जाता है, हम लोग के time पे ऐसा होता था कि उसको लोग appreciate करते हैं, आप उसको देखा जाता है, उसको watch किया जाता है, उन प्लेयरों का नाम जो उसमें अच्छा perform करते हैं, वो राजी लेबल तक जाता ह है, आपको हो सकता है का आप बहुत अच्छे batsman हो, baller हो, fielder हो, bicketkeeper हो, तो आपको borrow किया जाएगा, जी हाँ, आपको जानके बहुत आस्तर जोगा, मेरे पिता जी अपने जमाने में 1950, 60's के आसपास, हम मुझे याद आता है जिद बताते थे, उनके मित्र लोग बताते थे, आप, वो बहुत अच्छे गोली थे, football गोली, उनको borrow किया जाता था, सोच लेजी, वो कितने अच्छे गोली है उनको जमाने के, उस जमाने में 300 गाउं के, में खेल होता था, उसकर football का, उनको borrow किया जाता था, इतना सामदार गोली होगा करते थे, अपने आपको उस label ते ल करना होगा, लेकिन at the same time, आपको पढ़ाई नहीं छोड़नी है, किसी भी कीमत पर नहीं छोड़नी है, या आपको याद रखनागा, आपको लगता है कि मेट्रिक पास करके छोड़ दी है, ऐसा नहीं करना है, बिल्कुल नहीं करना है, पढ़ेगा, पढ़ने से और जून को क्या होते है, कम्प्लेट करने में मदद मिलती है, बहुत जल्दी और दिमाग तेख चलेगा, और भी बहुत सारे आडियाज आएंगा, तो आप जल सा जल अपने गोल को अचीव करने में आपको मदद देगा, पढ़ाई लिखाई, उसके बाद, जो सबसे इंपार्टन पा पर जहां मौका मिले, इंटर कॉलेज, इंटर कॉलेज, स्कूल, कॉलेज, कहीं भी खेल हो रहाओ, समय हिस्सा लेजे, क्रियेट करिए टुनामेंट अपने तरफ से, लाकि मिलिये लोगों से, ग्रूप बनाएए, टीम बनाएए, खुब टुनामेंट के लिए, किसी भी कीम पर नेशनल लेबल पर जो सेलेक्शन करवाना है अपने आपको वो सिस्टिफ सिक्स और स्टिफ सेवन इंटरनेशनल लेबल, वो तभी संबब है, जब आप रंजी ट्रॉफी के लिए खेलोगे कभी, जी हाँ, आपने बिलको टिक सुना, नेशनल लेबल पर आपकी पहचा प्रिक्लर, विक्ट कीपर, और और रॉंडर, और एनिफिंग हैल्स, कुसी भी चिज में पहत्रीन परफॉर्मेंस हो गया आपका, आप ट्रक लाइम लाइट में आ जाओगे, आपको पहचान लिया जाएगा, आपका रेक्रमेडेशन टीम एक लिए हो जाएगा, नैस्नल लेना है, आज को दो सब कुछ आउनलाइन आता है, आउनलाइन फॉर्म बराया जाता है, नैस्नल क्रिकेट एकडमी के द्वारा, वहाँ पे बड़े-बड़े क्रिकेट प्लेश जितने भी हमारे देश के हैं, वो सब जुनियर यूबा क्रिकेट खिलानियों को मौका देते आई एक मैच के लिए, यहना प्रेक पैसावाले हैं, अगर आप पैसावाले हैं, तब इंग्लेंड जाके खेल सकते हैं, काउंटी क्रिकेट खेल सकते हैं, आपको तुरत सेLECTION हो जाएगा आई-पिल में, अगर आपने महद अच्छा परफॉर्म कर दिया, बीबील क्रिके प्रोशेस जो कि आपको ध्यान देना है तो नैशनल टीमें स्लेक्षन कहां से सुरू होता है आपको किसी भी लेबल तो किसी भी सखर में और विफ रखनी पड़ता है सही उमर में सुरुवात करने हैं आपको यह यात रखना है आठ साल में बला पकड़ लीजिए अगर आप नहीं पकड़े हैं सकते हैं उतों परकेश। करने से सर्मसिक करने पर्फेक्टर हो हैं तो ब्लॉक ब्लॉक अट करता है वह को करना है तो लोकल ब्लॉक ¬्लोक रिस्ट्रिक स्टेटाइ लेवस्ति खेलना बहुत-ज़रोरी है किस सब्स्टेट आप पारॉचिस करवा ऑप बिस्टिक लेबल पर खिलते रहोगे अच्छा परफॉर्मर रहोगे अपने आप आपका सेलेक्षिन हो जाएगा कहीं को दिक्कत नहीं है अब उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल लेबल टीम में नेशनल लेबल टीम में पांच-दस क्रिकेट मैच खिल क這邊 सब्सक्राइब करना नहीं बोलना सबसे पहला इंप्मोट कम स क्सक्राइब करना नहीं बोलना कि और भी नोटिफिकेशन क्रिकेट आता जाएगा अब मैं चाहता हूं कि पर चार-पांच वीडियो में आप लोग बना कर दूंगा दूंगा इसके बारे में और भी जानकारी अधरवाइग गूगल महाज सब कुछ बता सकते हैं आपको गूगल में सब्सक्राइग आखकल आपकी फिंगर्टिप्स पे सारा इंफमेशन अब लेवाद है तो थैंक यू सो मच्छ में गट ब्लस्यू दा है एपी बिदिए